आठावाजी शटकली, बोला था मैंडे, मैंडे पुला था, जेटर थाइदम तो छाए बज्जराव सिंगम मेरा नाम है कार्तिक, लेकिन आप लोग मेरी आर्तिक स्थिती कमज़र क्यों करना चाहते हों, क्या दुश्मनी है मेर से? ये सिंगम से क्लैस करने से पहले सोचता था, क्योंकि ये दिवाली सिर्फ सिंगम की होने वाली है, सिर्फ सिंगम की लेकिन आप लोग एक बात भुल गये, ये साल हॉरर फिल्मों का है, मुन्जया और स्त्रीटू का बॉक्स अपेस कलेशन देखो, मान जाओगे लेकिन सिंगम में कॉवेड़ी एक्षेन ड्रामा सब है, और अश्टे की बिना भुल भुल गये ये टू, कोई देखने नहीं जाएगा, सब लोग सिंगम देखेंगे आप भुल भुले ये टू, का बॉक्स अपेस कलेशन देखो, उसके बाद आप ही बोलोगे, औरो में कहा दम था अटा बारी साटखली, आली रै, आली, आटा टुडिक्ट पाली आली, बेरी फ्लॉउब फिल्म की बाटे क्यों कर रहा है, मुझे बेरी फ्लॉउब फिल्म यार क्यों दिला रहा है, सिंगम से पंगा ले रहा है तो सिंगम सर वो तो गलते से निकल गया मैंने तो आपके वो भी फिल्म देखिये उसका डिरेक्शन पुनम पांडे ने किया है न अबै पुनम पांडे नहीं निरज पांडे डिरेक्टर है अबै ऐसे क्लैश करते रहोगे तो कलेश होता रहेगा इस बार सिंगम बैसुरय वन चीह इस लिए इसका कलेश्चन बढ़ता रहेगा बढ़ता रहेगा सिंगम सिर्फ मेरी वजह से जलेगे क्योंकि सिंगम फक्ता ने फक्ता माजी फिल्म है ऐसा मत बोलो सर जी मैं सिंगम का डारेक्टर हूं और डारेक्टर की वज़े से फिल्म चलती है अबे लेकिन सिंगम में में लीड कोन कर रहा है ये तो बता दो ऐसे लग रहा है कि सबी लोग सपोर्टिंग रोल कर रहा है मेरी फिल्म में लीड रोल में कारे होती है स्टंट मैन होती है और डारेक्टर होता है आ बटा सरकस का डारेटर को था बटा वो तो मेरी असिस्टेंट डारेटर ने शूट की थी उस टाइम तो मैं सिंगम लिखने में बीजी था रामायन की स्टोरी फिर से लिखने में आपको बहुत मेनत लगी हो गया है न मेरी भूलबुलेटू का रिमेक बाने वलो सुदर जो या वे कोई ओरिजन नहीं है मेरी भूलबुलेटू चाही रिमेक थी लेकिन ओरिजन स्टोरी थी अब वो फिल्म चुपके से देख लिए एक फिल्म बाने में बहुत सारे लोग लगते है पूरी टीम लगती है वो किसी एक की वज़े से नहीं चलती अब आ गया लाइन में अब बात समझ में आई मतलब आप मानते हो कि भूल भूलो या तू पूरी टीम की वज़े से चली नहीं नहीं वो तो धबू के वज़े से चली इतना तो मोलूंगा वै तो दोस्तों आपने कौन से फिल्म देखी भूल करके बताईए मिलते अगले वीडियो में